हेलो एवरीवन, मेरा नाम Dr. Madhukar Trivedi है। मैं Manipal Hospital Ghaziabad में Consultant- Neurologist के रूप में कार्यरत हूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे Brain Stroke के बारे में। Brain Stroke, जिसे हम पैरालिसिस या लकवा भी कहते हैं, यह एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है जिसमें व्यक्ति के शरीर के एक हिस्से में कमज़ोरी, बोलने में तकलीफ़ या मुंह में टेढ़ापन आ सकता है। Brain Stroke के बेसिकली दो प्रकार हैं। पहला है हेमरेजिक स्ट्रोक और दूसरा है इस्केमिक स्ट्रोक। हेमरेजिक स्ट्रोक में होता यह है कि हमारी खून की नलियां, जो ब्लड वेसल्स जिन्हें हम कहते हैं, वो अचानक से फट जाती हैं और उनमें से खून का रिसाव होने लगता है। इस खून के रिसाव की वजह से ब्रेन में स्वेलिंग और ब्रेन में डैमेज डेवलप होने लगता है, जो हमें लकवे के रूप में दिखाई देता है। दूसरा टाइप है इस्केमिक स्ट्रोक। इस्केमिक स्ट्रोक में एकदम उल्टा होता है, यानी कि इस्केमिक स्ट्रोक में होता यह है कि हमारे खून की नलियां, ब्लड वेसल्स ब्लॉक हो जाती हैं अचानक से, जिसकी वजह से ब्रेन का एक पर्टिकुलर हिस्सा जो है ऑक्सीजन से वंचित रह जाता है और उसमें धीरे-धीरे करके परमानेंट डैमेज डेवलप हो जाता है। स्ट्रोक के कारणों की हम बात करेंगे अब। स्ट्रोक के कारणों की अगर हम बात करें तो हेमरेजिक स्ट्रोक का सबसे मेन कारण है हाइपरटेंशन, हाई बीपी। दूसरा कारण है एन्यूरिज्म, यानी कि हमारी ब्लड वेसल्स में फुलाव या एक स्वेलिंग आ जाना, जिसकी वजह से उसमें कभी-कभी नस फट जाती है और ब्लीडिंग कर जाती है। इस्केमिक स्ट्रोक के कारणों की अगर हम बात करें तो इसमें सबसे मेन कॉमन कारण है डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, स्मोकिंग या टोबैको का किसी भी रूप में सेवन। इसके अलावा हार्ट की बीमारियां भी एक इंपॉर्टेंट कॉज है Brain Stroke का, जो हमें साधारणतः पता नहीं होती है या हमें लगता है कि हार्ट की बीमारियां स्ट्रोक नहीं कर सकती, पर ऐसा नहीं है। स्पेशली अगर हम देखें हार्ट की बीमारियों में तो एट्रियल फिब्रिलेशन, जिसमें हमारे हार्ट की धड़कन अनियमित हो जाती है, इस धड़कन की अनियमितता की वजह से हार्ट में क्लॉट बन जाता है और यह क्लॉट ब्रेन में जाके एक, अ, पर्टिकुलर ब्लड वेसल को ब्लॉक करता है और स्ट्रोक कर सकता है। स्ट्रोक के symptoms की अगर हम बात करें तो symptoms को याद रखने का बहुत सिंपल और सरल तरीका है FAST. FAST means F A S T. F A S T that means F for face, यानी कि चेहरे में टेढ़ापन, ए फॉर आर्म यानी कि हाथ या पैर में शरीर के एक हिस्से में कमजोरी, एस, एस फॉर स्पीच यानी कि बोलने में तकलीफ, T means T for time. इसके अलावा हम देखते हैं कि इन कॉमन symptoms के अलावा कुछ अन्य सिम्टम भी स्ट्रोक के लक्षण हो सकते हैं, जैसे कि अचानक से तेज़ी से सरदर्द होना, सरदर्द के साथ अचानक कई सारे उल्टियाँ होना, बेहोशी छा जाना, चक्कर आना, अचानक से चलने में इम्बैलेंस महसूस करना। तो अगर आप देखते हैं कि इनमें से कोई भी सिम्टम आपको डेवलप हो रहा है और खासकर अचानक से डेवलप हो रहा है, तब हो सकता है कि ये स्ट्रोक के लक्षण हो और तुरंत से तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें।
एंड में हम बात करेंगे स्ट्रोक के ट्रीटमेंट के बारे में। जैसा कि हमने लक्षणों में बात की, फास्ट फास्ट में जो लास्ट टी है, टी का मतलब होता है टाइम। ये टाइम शब्द इसीलिए जोड़ा गया है क्योंकि स्ट्रोक में टाइम का बड़ा महत्व है। तो जैसे ही आपको लगता है कि आपको खुद को या आपके आस पड़ोस में किसी को स्ट्रोक के लक्षण दिख रहे हैं, आपका काम बस इतना है कि उसे तुरंत से तुरंत अस्पताल ले जाएं, क्योंकि स्ट्रोक का प्रॉपर डायग्नोसिस और अर्ली डायग्नोसिस बहुत ज़रूरी है। आजकल ट्रीटमेंट के बारे में अगर हम देखें तो इस्कीमिक स्ट्रोक में हमारे पास काफ़ी एडवांस ट्रीटमेंट्स आ गए हैं, जैसे कि थ्रोम्बोलिसिस थेरेपी, जिसमें एक स्पेशल इंजेक्शन के थ्रू यदि व्यक्ति हमारे पास साढ़े चार घंटे के अंदर आ जाता है, सेलेक्टेड केसेस में हम स्पेशल इंजेक्शन के थ्रू खून को पतला करने की कोशिश करते हैं और उस क्लॉट को डिसॉल्व करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा और कुछ एडवांस ट्रीटमेंट्स हैं जिस जैसे कि मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी, जिसमें हम ब्रेन के अंदर जाके कैथेटर से उस क्लॉट को निकालते हैं। पर ये सभी ट्रीटमेंट तभी सही तरीके से संभव है जब आप टाइमली Hospital पहुंच जाएं और आपका टाइमली डायग्नोसिस बन जाए। इसीलिए हम स्ट्रोक में हमेशा कहते हैं टाइम इज़ ब्रेन. जितना जल्दी आप Hospital जाएंगे उतना जल्दी आपका डायग्नोसिस होगा और टाइमली ट्रीटमेंट होगा। इसीलिए मैं अंत में फिर से यही कहना चाहूँगा, आपके घर में आस पड़ोस में किसी को भी स्ट्रोक के लक्षण होते हैं तो तुरंत से तुरंत Hospital जाएं। और साथ ही स्ट्रोक से बचने के तरीके यही हैं कि आप अपने डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखें, शुगर हाइपरटेंशन को कंट्रोल में रखें, स्मोकिंग और टोबैको के सेवन से बचें, और यदि आपको कोई हार्ट की बीमारी है तो उसका सही तरीके से डॉक्टर के सलाह के अनुसार इलाज करवाएं। धन्यवाद।